हाय एवरीवन, जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव। और मैं sarla intuitive tarot reader में फिर से एक रीडिंग लेकर आ गई हूँ और इस रीडिंग का थीम है आपके जीवन में, ठीक है, आपके जीवन में किसका प्रेम आ रहा है, ओके। और ये एक बहुत ऐसा मैसेज था मेरे लिए कि जहाँ पर आ, जैसे कहते हैं ना कि प्रेम की बात करूँ तो यहाँ पर ये एक ऐसा प्रेम है जो अनकंडीशनल प्रेम है आपके लिए। जैसे ये प्रेम ऐसा है जो आपको झूमने, नाचने, गाने पर मतलब मजबूर कर देगा, जो मुझे यहाँ पर मैसेज मिल रहे हैं, ओके। जैसे ये किसी किसी के लिए भक्ति में भी हो सकता है क्योंकि ये हनुमान बाबा का संदेश है आपके लिए, ठीक है। जैसे हनुमान बाबा आपको यहाँ पर आ, किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है ये हनुमान बाबा आपको बताना चाहते हैं, ठीक है। और ये प्रेम ऐसा होगा आपके लिए, मुझे जो मैसेज यहाँ पर मिला कि जहां पर आप अंदर से, जैसे कहते हैं ना कि अंदर से आप भर रहे हो, अंदर से आप बहुत एक खुशी को, एक शांति को, एक जैसे आपका कुछ, जैसे आपका अपना कुछ चला गया था, जैसे आपकी, आपका प्रेम हो सकता है, ठीक है, आपका जैसे आपका सुख, आपका चैन, वो शायद चला गया था तो वापस वो आपकी लाइफ में एंटर कर रहा है, ठीक है। बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आपकी लाइफ में वापस एंटर यहाँ पर कर रही हैं। तो किसका प्रेम आपके जीवन में यहाँ पर आ रहा है और ये प्रेम ऐसा है जो आपको बहुत अंदर से एक सुखद अनुभव आपको फील होगा, जैसे अंदर से आप भर रहे हो, ठीक है। जहां पर आपको, आपको ऐसा लगेगा कि बहुत सारी हनुमान बाबा की जिस धर्म से भी हो बहुत सारी ब्लेसिंग्स आपको यहाँ पर मिल चुकी हैं, ठीक है। और ये ब्लेसिंग्स ऐसी हैं जो जैसे कहते हैं ना कि अगर हमें किसी एक का प्रेम मिल जाए हमारी लाइफ में, जिसे जिसे हम चाहते हैं, जिसे आपकी सोल चाहती है, वो मिल जाए तो फिर हमें कुछ नहीं चाहिए हमारे जीवन में। लेकिन मैं बहुत ज्यादा यहाँ पर मैं आपको स्पिरिचुअल देख रही हूँ, ठीक है, बहुत ज्यादा आध्यात्मिक यहाँ पर देख रही हूँ। जैसे दिल है ना, आपके दिल में कुछ है, कुछ है आपके दिल में, ठीक है, तो वो बाहर निकल रहा है। हो सकता है कुछ चीजें आपकी जो अभी तक मुझे ऐसा लग रहा है ना ब्लॉक थी, आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक था, कुछ दबाव, जैसे वो उभर रहा है बाहर आपकी, वो हो सकता है आपकी भक्ति हो, आपका प्रेम हो, आ, आपकी मासूमियत हो, आपका, क्योंकि आप बहुत ज्यादा इमोशनल हो, बहुत ज्यादा लविंग केयरिंग हो, तो ये जो छुपा हुआ था लविंग केयरिंग प्रेम भक्ति, ये सब जैसे कहते हैं ना कि ये आ, ये दबा हुआ था, जैसे वो वो बाहर निकल रहा है और ये प्रेम से आ रहा है। जैसे प्रेम दे रहे हो, प्रेम ले रहे हो, वो वाली ऊर्जा को मैं यहाँ पर महसूस कर रही हूँ। और यहाँ पर मैसेज है आपके लिए कि जितना ज्यादा आप जय श्री राम आप लिखोगे, कहीं पर भी लिखो, कमेंट्स में लिखो, कहीं पर भी लिखो आप, उतना ही ज्यादा जैसे आप हनुमान बाबा की ब्लेसिंग्स आपको यहाँ पर मिलेंगे। और जो भी आप चाहते हो अपने प्रेम को किस प्रे किस उससे आपको भरना चाहते हो अपने जीवन को, वो सब चीजें आपकी कंप्लीट जरूर होंगी यहाँ पर। ये एक बहुत ऐसा चैनल मैसेज था आपके लिए, सभी के लिए यहाँ पर कि फाइनली हमें चाहे कुछ मिले ना मिले, लेकिन एक सच्चा प्रेम हमें जब मिल जाता है ना, कोई किसी एक का भी मिल जाता है, तो बस हम उसके उसके सहारे हम तर जाते हैं। और ये प्रेम में आपकी जैसे कहते हैं ना कि ये कुछ ऐसी चीजें जहाँ आपको आ, अंदर तक हील कर रही हैं, ठीक है, अंदर तक आपको आ, जैसे आप आपको कोई छू रहा है और उस छूने की खुशबू जैसे चारों तरफ महक रही है। सॉरी मैं एक्सप्लेन कर भी पा रही हूँ और <laughs> नहीं भी कर पा रही हूँ, जो मुझे फील हो रहा है यहाँ पर महसूस हो रहा है। तो बिल्कुल जय श्री राम जरूर लिखना, आप कमेंट्स में लिखो, कहीं पर भी लिखो, कैसे भी लिखो, लेकिन लिखना जरूर है आपको यहाँ पर, ठीक है। तो ये हनुमान बाबा का संदेश है कि किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है, ठीक है। जय श्री राम राम राम, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, जय श्री राम। किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है, हरे कृष्णा कृष्णा, किसका प्रेम आपके जीवन में यहाँ पर आ रहा है। और thank you thank you thank you so much video को लाइक करने के लिए, comments करने के लिए, सब्सक्राइब करने के लिए तहे तहे दिल से मैं आप सभी का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। और जिसे भी personal reading चाहिए, मैंने अपना WhatsApp number description box में मेंशन कर रखा है, वहां से आप देख सकते हो, ठीक है। तो और जो भी सुपर thanks कर रहे हैं दिल खोल कर, बहुत बहुत thank you, thank you so much super thanks के लिए। किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है, हरे कृष्णा। ओके <laughs> यही कार्ड्स <laughs> ये प्रेम है, ठीक है। <laughs> ओह गॉड, डेक का लास्ट कार्ड जब मैं शफल करने बैठी थी तो यही कार्ड आ रहा था। और यहाँ पर जो एनर्जी यहाँ पर ये निकल कर आती है, ठीक है, जो हम डेक शफल करते हैं ना, तो यहाँ पर two of pentacles, two of pentacles, यहाँ पर आ, मुझे ऐसा लग रहा था ना कि बहुत सारी चीजों को आप अपनी लाइफ में बैलेंस करना चाहते हो, बहुत कुछ आप अपनी लाइफ को सुधारना चाहते हो, बेटर करना चाहते हो, बैलेंस करना चाहते हो, आप अपनी जिंदगी को खुशियों से भरना चाहते हो। मुझे ऐसा लग रहा है ना कि जहां पर भी आप जो भी जो भी सोच रहे थे, जिसके बारे में भी सोच रहे हो, किसी के बारे में भी सोच रहे हो, आप लव लाइफ के बारे में सोच रहे हो या प्रेम के बारे में सोच रहे हो या समय के बारे में सोच रहे हो कि समय कब बैलेंस होगा या सिचुएशन कब बैलेंस होगी या जो भी स्थिति चल रही है आपकी फाइनेंशियली वो कब बैलेंस यहाँ पर होगी, जैसे उसका ऊपर आपके ध्यान था कि हर चीज को कैसे बेटर किया जाए, कैसे इसे, कैसे इसकी रिकवरिंग हो, कैसे इसके सॉल्यूशन आपको मिले। तो सबसे बड़ी बात यहाँ पर कि हनुमान बाबा जो भी आपका, आप जहाँ पर भी आपके क्वेश्चन मार्क उठ रहे थे कि जहाँ पर भी चीजें समझ में नहीं आ रही थी या बैलेंस नहीं कर पा रहे थे, क्वेश्चन, आपके क्वेश्चन का जवाब हनुमान बाबा यहाँ पर आपको बहुत जल्दी यहाँ पर देने वाले हैं। हो सकता है आपके रिलेशनशिप में या आपके फाइनेंशियली कुछ ब्लॉकेज हो, वहाँ पर आप ये सोच रहे हो कि ये पर्सन मेरी लाइफ में आएगा कि नहीं आएगा, ये सब चीजें मुझे मिलेंगी कि नहीं मिलेंगी, या कुछ लॉस हुए हैं, कुछ भी चीजें आपकी लाइफ में यहाँ पर हुई हैं, जैसे जगलिंग है ना, जैसे बहुत कुछ चीजें अपने ही मन में उथल पुथल मचा, मची पड़ी है यहाँ पर, है ना। तो वो बैलेंस करना, बैलेंस कैसे करना, अपने दिल और दिमाग, ठीक है। तो यहाँ पर आपका हनुमान बाबा सबसे बड़ी बात आपको बैलेंस कर रहे हैं, ताकि आप दिल से भी उतने ही आ, उतने ही सोचो और दिमाग से भी उतने ही सोचो। यहाँ पर सबसे बड़ी बात यह कि आपको अपने ऊपर, हनुमान बाबा आपके अंदर चेंजेस कर रहे हैं कि आपको अपने ऊपर यहाँ पर विश्वास करने की जरूरत है। जो चीजें आपको, जो क्वेश्चन आपके मन में दिमाग में उठ रहे हैं उसके सवाल जवाब खुद आपके भीतर हैं यहाँ पर, ठीक है। तो बस अपने ऊपर विश्वास करो, जितना ज्यादा आप अपने ऊपर विश्वास करोगे उतनी ही ज्यादा सिचुएशन को आप संभाल पाओगे। सिचुएशन आपसे बाहर नहीं है। मैं ये जो मैसेज मुझे यहाँ पर आ रहा है, आपको अभी ऐसा लग रहा है कि बहुत कुछ चीजें अब हमारी लाइफ से जा चुकी हैं, ठीक है, कुछ सिचुएशन समझ में नहीं आ रही है, लेकिन ये जो समय है ना, इसको आप कंट्रोल कर सकते हो। कंट्रोल करने का मतलब ये नहीं है कि आ, मतलब उसके ऊपर हावी हो जाना या अपनी जिद्दी बन जाना या जबरदस्ती चीजों को रोकने की कोशिश करना, नहीं, बिल्कुल पोलाइटली, बिल्कुल आ, जैसे स्मूथली, स्मूथली सारी चीजों को होने दो वहाँ पर, गो विद द फ्लो, अपने आप को बहने दो, बैलेंस करो आप वहाँ पर। जैसे एक्सेप्ट वाली ऊर्जा है यहाँ पर, तो आपकी जितने भी जो भी सिचुएशन आपकी चल रही है ना, हनुमान बाबा उसको जैसे आपके खुद के भीतर से उसके जवाब आपको यहाँ पर महसूस होने लग जाएँगे, ठीक है। हो सकता है मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप काफी, आपकी लाइफ से बहुत कुछ रिलीज होने वाला है, ठीक है, बहुत कुछ रिलीज होने वाला है, तो उसे रिलीज होने दो। हनुमान बाबा बोल रहे हैं उसे रिलीज होने दो, जो जा रहा है उसे जाने दो, ठीक है। और आप बैलेंस बनाकर रखो, हर चीज के सवाल जवाब आपको खुद का आपके भीतर से यहाँ पर मिलेंगे, ठीक है। द वर्ल्ड <laughs> ये एक ऐसा जैसे रिलीज की मैं यहाँ पर बात कर रही थी, ठीक है, हर सवाल जवाब की मैं यहाँ पर बात कर रही थी आपसे, तो हर सवालों के जवाब आपके खुद के भीतर ही यहाँ पर आपको मिलेंगे, ठीक है। रिलीज हो रहा है, कुछ रिलीज हो रहा है, किसी चीज का एंड हो रहा है, आप सिचुएशन को संभाल नहीं पा रहे थे, देख नहीं पा रहे थे, कंट्रोल करने की कोशिश, जो भी व्हाटएवर कुछ भी हो रहा हो आपकी लाइफ में यहाँ पर, ठीक है। जो मैं बोल रही हूँ गो विद द फ्लो, क्योंकि रिलीज हो रहा है यहाँ पर, कार्ड बता रहा है आपका कि अब आप, आपका एक बहुत बैलेंस हो रहे हो यहाँ पर। जो भी मैंने बोला ना आपको कि हनुमान बाबा आपके सारी जो भी परेशानियां, जो भी दिक्कतें जो संभाल नहीं पा रहे हो, उसका जैसे कहते हैं ना खुद सॉल्यूशन आपको आपके भीतर ही यहाँ पर मिलेगा। द वर्ल्ड, द वर्ल्ड का कार्ड एक न्यू साइकिल को बताता है ये कार्ड, और मेजर अरकाना का कार्ड से बहुत मेजर चेंज, मेजर एक ऐसे विशेष जो परिवर्तन होते हैं, विशेष जो हमारी लाइफ को बदल कर रख देते हैं, ठीक है, जो हमारी स्थिति को बदल कर रख देते हैं, वो मेजर विशेष बदलाव आपके जीवन में यहाँ पर होने वाले हैं, ठीक है। हनुमान बाबा जैसे यहाँ पर प्रेम, किसका प्रेम आपके जीवन में यहाँ पर आ रहा है, मैं सच बताऊं ना, अभी तक आप बहुत जैसे जो भी चीजें, मतलब आप अपनी ऊर्जा को किसी ऐसी जगह लगा रहे थे अभी तक जहां पर जो चीजें आपकी लाइफ से चली गई हैं, ठीक है, तो बैलेंस करना बहुत ज्यादा जरूरी था। अब बैलेंस हो रहे हो और किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है। आपके जीवन में तो सभी, सभी को आते हुए मैं यहाँ पर देख रही हूँ। सबसे ज्यादा आपके जीवन में जैसे कहते हैं ना कि ब्लेसिंग्स बहुत आ रही हैं। ये प्रेम ही है, ये प्रेम ही है डियर आपके लिए कि ये एक ब्लेसिंग्स क्या होती है कि जब कोई हमसे प्रेम करता है, जब कोई मतलब किसी के मन को हम भा जाते हैं तो वो कितना प्रेम से हमें आशीर्वाद देता है, ब्लेसिंग्स देता है। या किसी के लिए हम जब कुछ अच्छा करते हैं, यहाँ पर आपने बहुत अच्छे काम करे हैं, बहुत अच्छे काम करे हैं, तो जो भी आपके मतलब जैसे मुझे ऐसा लग रहा है ना, आपने दिल, आपने जैसे अपना किसी के लिए अपना दिल खोल कर रख दिया है, दिल खोल कर आपने कुछ ऐसा किया है जहां पर आप अपने आप को जैसे अंदर से, जो मैं स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पर बोला आपको कि दिल खोल देना, ठीक है, कि हर चीज जैसे जब हम, सॉरी मैं, मैं कैसे एक्सप्लेन करूं कि जब हम किसी काम को जब हम कर नहीं पाते हैं ना, ठीक है, जब हम चाहते हैं कि हमें ये करना है और वो चीजें हमारी दबी हुई रहती, चाहे वो आपकी विश हो, चाहे आपकी इच्छा हो, चाहे आपकी डिजायर हो, ठीक है, वो दबी हुई रहती है। लेकिन जब हम अपने लिए नहीं कर पाते उसको, ठीक है, अपने खुद के लिए नहीं कर पाते और वो चीजें हम दूसरों के लिए कर देते हैं ना, तो क्या ब्लेसिंग्स मिलती है ना, मैं बता नहीं सकती आपके लिए। वो चारों तरफ से जैसे कुदरत निछावर हो जाता है आपके ऊपर, एनिमल स्पिरिट्स, यूनिवर्स, एंजल्स, ये सबका प्रेम आपके जीवन में यहाँ पर आ रहा है। माय गॉड, मैं क्या बोलूं कि आपने है ना, सच बताओ ना, अपना दिल किसी के लिए खोल कर रखा हुआ है। आपने बहुत अच्छे कर्मास करे हैं यहाँ पर डियर, और उन्हीं का प्रेम, जिस जिस पर भी आपने प्रेम लुटाया है ना, मैं, मैं इंसानों की बात नहीं कर रही हूँ, इंसानों का तो पास्ट में आपने बहुत किया, शायद वहां से मिला भी नहीं होगा, लेकिन जो आपने, जो चीजें आप अपने खुद के लिए सोचते थे वो चीजें आपने दूसरों को देना शुरू कर दिया यहाँ पर। जैसे साइकिल, ठीक है, कहते हैं ना कि जो दोगे एक हाथ दो दूजे हाथ लो, ठीक है, तो आपने दिया, दिया किसको, नेचर को, प्रकृति को, बर्ड और एनिमल्स, बहुत कुछ चीजें आपने देना शुरू करा। जैसे आपने अपनी जब आपकी विश पूरी नहीं हो रही थी, आपकी तमन्ना पूरी नहीं हो रही थी ना, तो आपने सोचा कि चलो ठीक है, मेरा ना हो कोई बात नहीं, मुझे मैं मैं ये मैं मैं करूं, मैं दूसरों के लिए करूं, ठीक है, मैं दूसरे। और यहां पर आपका ये इंटेंशन नहीं थी कि मैं इनका करूंगा या किसी का भी, कि जैसे बर्ड को या चिड़ियाओं को या गाय को, एनिमल्स, एनिमल्स जितने भी एनिमल्स, बर्ड एनिमल्स जितना भी कुछ भी हो यहाँ पर, ठीक है, अगर मैं इनको करूंगा तो बदले में मुझे कुछ मिले, नहीं, ऐसा नहीं है, क्योंकि आपको वो अंदर से खुश कर रहे थे, आप दिल खोल कर उनके लिए कर रहे थे, तो साइकिल घूमी ना, साइकिल घूमी ना। और इन्हीं का प्रेम, इन्हीं की ब्लेसिंग्स, इन्हीं की, इनका एक अनकंडीशनल आपको हीलिंग दे रहे हैं, आपको इतना चेंज कर रहे हैं आपकी लाइफ को कि जहां पर आपको ऐसा फील होगा ना कि ये पास्ट में आप ये थे, ठीक है, ये पास्ट में थे कि जहां पर आपकी हमेशा नैया है ना डमाडोल ही रहती थी, है ना, कि कभी भी हिचकोले खा जाती थी, कहीं पर भी कुछ भी हो जाता था, कुछ समझ में ही नहीं आता था कि जिंदगी कहाँ चल रही है, जिंदगी कहाँ जा रही है, क्या क्या आगे क्या होगा, क्या इसे सिचुएशन ऐसे थमेगी, जो भी कुछ हो यहाँ पर पहले आप ऐसे थे। लेकिन यहाँ पर अब आप तो, आपके हाथ में तो पावर आ रही है, ब्लेसिंग्स आ रही हैं, ये प्रेम आ रहा है। किसका प्रेम आ रहा है? कुदरत का, यूनिवर्स का, एंजल्स का। ये ऐसा प्रेम है डियर, ऐसा प्रेम है ना, ऐसा अनकंडीशनल प्रेम आपकी लाइफ में यहाँ पर आ रहा है, जिसे आप है ना, जैसे मन मुग्ध हो जाओगे आप अंदर से, जैसे कि ऐसा लगेगा कि हाँ, जैसे परमात्मा मेरे साथ चल रहा है, कुदरत मेरे साथ चल रहा है, ये तो मेरी जिंदगी को जैसे एक टाइम पर ऐसे थे, लेकिन यहाँ पर तो जिंदगी यहाँ अर्थ पर रहकर ही आपको ऐसा महसूस होएगा कि आप तो स्वर्ग की जिंदगी जी रहे हो। देखो डियर, स्वर्ग क्या होता है, जिसने सच्चाई जान ली ना, समझ ली ना, तो जिंदगी को आप अपनी जिंदगी जहां रह रहे हो उसे ही स्वर्ग मान लेते हो आप यहाँ पर। और सच्चाई हकीकत यहाँ पर है कि यहीं पर ही नर्क है, यहीं पर ही स्वर्ग है। स्वर्ग के लिए आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं है। अच्छे कर्मास करोगे, सबका आशीर्वाद लोगे, ब्लेसिंग्स लोगे ना, तो यही स्वर्ग आपको नसीब हो जाएगा। और वो स्वर्ग ऐसा होगा ना कि जहां पर आपका, आप खुशी से समाओगे नहीं, ठीक है, आप खुशी से समाओगे नहीं। ये एक एंजलिक ब्लेसिंग्स है आपके लिए, सच बता रही हूँ। बहुत एंजल, मैं क्या बोलूं कि यहाँ पर बहुत पावर आपको दे दी गई है, आपको नॉलेज दे दिया गया, आपको विजडम दे दी गई है। आप बहुत ज्यादा ग्राउंडेड पर्सन हो। आपके लिए यूनिवर्स की भी ब्लेसिंग्स है, मदर गाया की भी ब्लेसिंग्स आपकी लाइफ में यहाँ पर आ रही है। उनका प्रेम आपकी लाइफ को हील कर रहा है, आपको अबंडेंस दे रहा है, आपको भर भर के चारों तरफ से यहाँ पर प्रेम मिल रहा है। जैसे आपको मैं एक बात बताऊं, ईगल, यहाँ पर ईगल की एनर्जी जो बहुत ज्यादा पारदर्शिता आपकी जिंदगी को है ना पारदर्शिता बना रही, जहां पर कोई मल, जैसे मेल नहीं है, मेल मतलब यहाँ पर कुछ ऐसा नहीं है कि जहां पर अब कोई ब्लॉकेज नहीं है, जैसे रिलीज जो मैं बोल रही थी ना, बहुत कुछ रिलीज आप कर चुके हो आप अपनी लाइफ से यहाँ पर। क्यों? क्योंकि आपने जो आपकी लाइफ में नहीं था वो आप दूसरों को देना आपने शुरू कर दिया। ये वही का, ये वही से सारी चीजें आपकी लाइफ में पलटवार हो रही है। <laughs> नाइट ऑफ कप्स, यस, ये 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 प्रेम आ रहा है आपकी तरफ, ठीक है, ये प्रेम आ रहा है आपकी तरफ। ये एक ऐसा प्रेम है कि जहां पर आप, सच बताऊं ना, आपके अंदर बहुत सारे, मैं मैं क्या बोलूं कि आप प्रेम देने जा रहे हो डियर, आप प्रेम देने जा रहे हो, क्योंकि अब आप ये इन सब की ब्लेसिंग्स आपकी लाइफ में आ चुकी हैं, इनका प्रेम आपकी लाइफ में आ चुका है। और ये जब हमें चारों तरफ से ब्लेसिंग्स देने लगते हैं, इनका प्यार हमें मिलने लगता है, जैसे ये हमारे साथ चलने लगते हैं, तो हम इस ऊर्जा में यहाँ पर आ जाते हैं। ये आपकी ऊर्जा आ रही है यहाँ पर, ये आपकी ऊर्जा आ रही है, ठीक है। किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है, ये आपको ऐसा बनाना चाहते कि ताकि आप प्रेम से खिल जाओ, आप प्रेम को चारों तरफ फैलाओ, क्योंकि उनकी ऊर्जा को आप अपने अंदर यहाँ पर महसूस करोगे। कुदरत, माय गॉड, कुदरत तो ऐसा होता है ना कि जितना इसको फैलाओगे, जितना आप आ, वो आप वो आपको दे रहे हैं और आप इन सब चीजों को फैलाने के लिए आगे की तरफ बढ़ रहे हो। यहाँ पर अब आप, पहले आप बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा चीजें आपकी कुछ, जैसे कुछ किसी चीज में आप फंसे से हुए थे, डिसीजन, निर्णय, जैसे क्या करना है, कैसे करना है, कुछ नहीं समझ में नहीं आ रहा है, हालात बेहालात होते चले जा रहे हैं। लेकिन जब हम, जो हम, हमारी विश होती है ना कि छोड़ो जो होगा देखा जाएगा, ठीक है, और जब हम कुछ ऐसे कर्मास करने लगते हैं तो वहां से हमारी जिंदगी में हमारे अंदर बहुत ज्यादा चेंजेस होते हैं और वो सब चीजें जैसे आपको हील कर रही हैं, आपको प्रेम से भर रही हैं, आपको ब्लेसिंग्स यहाँ पर दे रही हैं। जैसे किसका प्रेम आपकी लाइफ में, तो वो प्रेम आ रहा है, आपके भीतर आ रहा है, आपके मन में आ रहा है, आपके विचारों में आ रहा है, ठीक है, क्योंकि और आप उस चीज को शेयर करने की तरफ एक शेयर वाली ऊर्जा में यहाँ पर आ रहे हो। आप तो हो गए हो पूर्ण, आप तो हो रहे हो पूर्ण यहाँ पर, लेकिन औरों को भी आप पूर्ण यहाँ पर करने वाले हो। पेज ऑफ सॉर्ड्स, हम्म, एक बहुत चेंजेस, मैं सच बताऊं ना, ये किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है? प्रेम तो यहाँ पर आपको कुदरत का आपके आपके भीतर आ रहा है और उससे जो बदलाव हो रहे हैं, चेंजेस हो रहे हैं, वो आपको बहुत अलग सी ऊर्जा को आप वहां पर महसूस करोगे, ठीक है। एक बहुत कुछ चीजें आपकी लाइफ में ऐसी भी होंगी कि जहां पर आप शायद सोचने के लिए मजबूर भी हो जाओ, ठीक है। एक मुझे ऐसा लग रहा है ना कि किसी किसी का ट्रीटमेंट भी चल रहा था अभी तक, उस ट्रीटमेंट से कुछ भी प्रॉफिट नहीं हो, सॉरी प्रॉफिट क्या मतलब वो ट्रीटमेंट सही जगह जा नहीं रहा था, पहुंच नहीं पा रहा था। तो अब आपको जहां से भी जो कुछ भी मिलेगा ना, वो बहुत एक्यूरेट चीजें आपकी लाइफ में आ रही हैं, बहुत सटीक चीजें आपकी लाइफ में यहाँ पर आ रही हैं। और जो कुछ भी, चाहे वो प्रेम आ रहा है, चाहे हीलिंग आ रही है, चाहे ऑफर आ रहे हैं यहाँ पर आपकी लाइफ में, वो बहुत प्योर आ रहे हैं और वो नेचर की तरफ से आ रहे हैं, हनुमान बाबा की तरफ से यहाँ पर आ रहे हैं, ठीक है। जो आपको बहुत हर चीज में आपको, आ, आपको बैलेंस वे में कर रहे हैं यहाँ पर। एक आ, आप मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप, आप बहुत ज्यादा आपको आ, ये प्रेम तो आ ही रहा है, प्लस आपको बहुत ज्यादा मतलब सोचने समझने की जो शक्ति होती है ना, शायद वो शक्ति को आप महसूस नहीं कर पा रहे थे। तो आपकी जो सोचने समझने की शक्ति है, वो शक्ति आपकी बहुत बढ़ने वाली है, ठीक है। तो ये एक बहुत चीजें आपको आपकी लाइफ में बहुत हील करने वाली हैं। यस, एट ऑफ पेंटिकल्स। हम्म लाइफ को है ना आप अलग ही ढंग से आप इंजॉय करने वाले हो, अलग ही तरीके से आप यहाँ पर आ, करने वाले हो, ठीक है। जो पहले आपकी लाइफ थी, ठीक है, वो लाइफ आपकी यहाँ पर नहीं रहने वाली है, क्योंकि आपकी जीवन में बहुत चेंजेस हो रहे हैं, परिवर्तन हो रहे हैं, क्योंकि एक आपने साइकिल कंप्लीट कर ली कि जहां पर आप बहुत ज्यादा हार्डवर्क कर रहे थे, मेहनत कर रहे थे, आप बहुत ज्यादा ग्राउंडेड पर्सन हो, बहुत ज्यादा मेहनती हो, जैसे आपका आप अपने आप अपने आप को बदलना चाहते हो, ठीक है, अपनी स्थिति को, सिचुएशन को बेटर करना चाहते हो, पहले भी और आज भी और आने वाले टाइम में भी, और वो खुद अपने बलबूते पर, अपने हिसाब से यहाँ पर ईश्वर की, परमात्मा की ब्लेसिंग्स, हनुमान बाबा की ब्लेसिंग्स के आधार पर, ठीक है, तो वो अब आप यहाँ पर उस चीज को आप महसूस करोगे, ठीक है। यहाँ पर मुझे शनि देव की भी कृपा आपके ऊपर यहाँ पर नजर आ रही है, ठीक है। एंजल्स की, यूनिवर्स की तो है ही है, हनुमान बाबा की भी है। हनुमान बाबा ने आपको पूरा प्रोटेक्शन में यहाँ पर डाल रखा है। मुझे ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर कोई सिलाई, बुनाई, कढ़ाई या कुछ अपने हाथों से कुछ करता है, ठीक है, तो अभी तक शायद आप अपनी चीजों में फंसे हुए थे, आप आगे की तरफ नहीं बढ़ पा रहे थे, या आपके अंदर जो आ, आपके अंदर जो कला थी या आपके हाथों में जो कला थी, ठीक है, वो जैसे शायद ब्लॉक थी यहाँ पर, ठीक है, आ, तो वो अब यहाँ पर वो चीजें आपकी अब जो भी आपके पास कला थी, ठीक है, वो उसको लेकर आप दूसरों की तरफ यहाँ पर बढ़ रहे हो। मतलब अब आप उस काम में आपकी बरकत हो रही है, ठीक है, आप जो भी कर रहे हो उस काम में आपको बरकत देखने के लिए आपको मिलेगी। यहाँ पर बहुत ज्यादा आपको प्रॉफिट हो रहा है, एक ग्रोथ की तरफ यहाँ पर जा रहे हो। और यहाँ पर कहते हैं ना कि अब मुझे आपका आपकी आपके अंदर एक बहुत ज्यादा पेशेंस, प्रेम, एक धैर्य, वो सब चीजों को मैं बहुत ज्यादा आपकी मैं नोटिस कर रही हूँ, ठीक है। यहाँ पर हाँ, एक आपके अंदर एक जबरदस्त स्ट्रेंथ भी आ रही है, नॉलेज भी आ रही है, ज्ञान भी आ रहा है, एक करुणा, दया, ठीक है, इन सब चीजों को भी आप अपने अंदर यहाँ पर महसूस करने वाले हो, ठीक है। ये एक बहुत बड़ा मेजर चेंजेस है आपकी लाइफ में जो हनुमान बाबा की असीम कृपा से आपकी लाइफ में यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। एंड यहाँ पर thank you Baba, thank you so much, इसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है। हनुमान बाबा आपको बहुत आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप काफी मुझे कोई आयुर्वेदिक या कोई डॉक्टर या अब कोई ऐसे थे जहां पर वो अपने काम पर बराबर फोकस नहीं कर पा रहे थे या उनके जो भी वो कर रहे थे उन सब चीजों में आपको बराबर से आ, मतलब उसमें आपको सक्सेस नहीं मिल रही थी, ठीक है। लेकिन अब आपको उसमें सक्सेस भी मिल रही है, सफलता भी मिल रही है, ठीक है। और अब आप जो भी आप जहां पर कर रहे थे उस सब चीजों को अब आप प्रॉपर तरीके से अपनी स्ट्रेंथ, अपनी नॉलेज के साथ जैसे उसे लेकर आप आगे बढ़, जैसे मुझे ऐसा लग रहा है ना कि अब आप रेडी हो रहे हो, ठीक है। ये सबसे ज्यादा क्या क्या काम कर रहा है आपके साथ, किसका प्रेम, कुदरत का प्रेम आपके साथ यहाँ पर चल रहा है, ठीक है। उसे भर कर आप, जैसे कुदरत आपको ना, आपके अंदर सारी चीजें डाल रहा है और उसे लेकर आप आगे की तरफ बढ़ रहे हो। एक ब्लेसिंग्स है आपके ऊपर यहाँ पर, ठीक है। स्पिरिट ऑफ ग्रेटिट्यूड जो मैं यहाँ पर बोल रही हूँ, एनिमल स्पिरिट और एंजल स्पिरिट और यहाँ पर बर्ड स्पिरिट, बहुत बहुत उनकी ब्लेसिंग्स, उनकी ब्लेसिंग्स आपको यहाँ पर आ रही हैं, उनका प्रेम यहाँ पर आपकी तरफ यहाँ पर आ रहा है। मैं सच बताऊँ ना, एक आ, बहुत सारी चीजें जो अभी तक जो मैं खुलने की बात कर रही थी यहाँ पर स्टार्टिंग में ही, कि अब आप अपने आप को दिल खोल कर, ये जैसे कहते हैं ना कि दिल खोल कर आप अपनी लाइफ को एंजॉय करने के लिए अब आप निकले हो, अब आप आगे की तरफ यहाँ पर चल रहे हो, ठीक है। किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है? प्रेम तो आ, आपके अंदर पहले से ही अनकंडीशनल प्रेम था, लेकिन वो छुपा हुआ था, शायद उस चीज को आप शेयर नहीं कर रहे थे, बता नहीं रहे थे, क्योंकि कुछ चीजें आपकी ब्लॉक थी, ठीक है, जहां हम निर्णय डिसीजन नहीं ले पा रहे थे। लेकिन स्पिरिट की ब्लेसिंग से, ठीक है, आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ा आ, ऐसा चेंजेस आ रहा है कि जहां आप आ, जैसे अब आप कदम बढ़ा रहे हो, आगे की तरफ बढ़ रहे हो, ठीक है। एक आ, मैं मैं जो एक देख रही हूँ ना, काफी एंजेलिक ऊर्जा है आपकी, क्योंकि आप मुझे बहुत ज्यादा डिवाइन मदर गाया भी आपको हील कर रही है, तो उन सब की ब्लेसिंग्स, और जब हमें कोई ब्लेसिंग्स देता है ना, कहीं ना कहीं उसका प्रभाव हमारे अंदर आता ही आता है। बात को समझने की कोशिश करना कि मैं कहाँ बोल रही हूँ।
क्योंकि आप बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल हो, बहुत ज्यादा आध्यात्मिक हो, इसीलिए इसीलिए जैसे आपको एंजल्स ने, यूनिवर्स ने और बर्ड स्पिरिट, एनिमल स्पिरिट, इन सबने आपको प्रोटेक्शन में यहाँ पर डाल रखा है। क्योंकि एंजेलिक ऊर्जा एक आपके जो ओरा है ना, आपका ओरा अलग ही दमदमाता ओरा है आपका, बहुत स्ट्रांगली मैं यहाँ पर जो मैं फील कर रही हूँ ना कि आपको चारों तरफ से जैसे ब्लेसिंग से भी मिलती है और आपको प्रोटेक्शन में भी यहाँ पर डाला जा रहा है, ठीक है। और ये हनुमान बाबा का एक मैसेज है आपके लिए कि अब आपकी लाइफ में किसका प्रेम आ रहा है। ये एक ऐसी प्रेम की ऊर्जा, एक डिवाइन लव आपकी लाइफ में यहाँ पर आ रहा है, ठीक है, जिसका आपको ग्रेटिट्यूड पे यहाँ पर आपको अवश्य करना है, जरूर करना है यहाँ पर, क्योंकि बहुत ज्यादा आप एक अलग ही रूप को आप अपने एंजॉय करोगे। जो दूसरों के लिए, दूसरों के लिए शायद मुझे ऐसा लग रहा है ना, आप एंजल हो सकते हो, दूसरों के लिए एंजल्स हो सकते हो बिल्कुल यहाँ पर। और क्योंकि आपने अपने अपने बारे में नहीं सोचा कि मैं, मुझे कोई मिले ना मिले कोई बात नहीं, लेकिन मुझसे जितना हो रहा है मैं दूसरों की लाइफ को या दूसरों को खुश देखकर मैं खुश होता हूँ, ठीक है। तो वो कोई आम इंसान ही कर, आम इंसान नहीं कर सकता, वो अलग ही ऊर्जा वाला इंसान कर सकता है। तो आपको ग्रेटिट्यूड पे करने के लिए बोला जा रहा है यहाँ पर, ठीक है। और जितना ज्यादा आप ग्रेटिट्यूड पे करोगे, जय श्री राम आपको लिखने की जरूरत है कमेंट सेक्शन में, ठीक है। एंड uh, यहाँ पर हायर वाइब, यस मैं ईगल की बात कर रही थी, ये कार्ड कल भी आया था आपके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर आप बहुत ज्यादा जैसे ये हनुमान बाबा का संदेश है आपके लिए कि यहाँ पर किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है। ये बर्ड स्पिरिट, यस ईगल, उनकी ब्लेसिंग्स आपके जीवन में यहाँ पर आ रही है, ठीक है। अब आप, मुझे ऐसा लग रहा है ना कुछ आ, कुछ दूर से, मतलब आपको आ, जैसे ईगल की कैसी एनर्जी रहती है, ईगल बहुत दूर का सोचती है, ठीक है। जो मैं यहाँ पर पारदर्शिता की मैं बात कर रही थी ना, पानी वाली ऊर्जा, आ, मतलब ईगल की नजरों से कोई नहीं चूक सकता, कोई बच के जा नहीं सकता यहाँ पर, ठीक है। तो ये क्योंकि इनकी जैसे बुद्धि, ठीक है, इनकी नजरें, ओके, और जैसे यहाँ पर अब आपका आ, आपका जो फोकस है, ठीक है, आपकी जो नजरें हैं, और आप बहुत वो उन सब चीजों को लेकर ईगल की तरफ आप आगे बढ़ने वाले हो, ठीक है। ईगल अपनी आ, अपनी सिर्फ अपनी जर्नी की तरफ सोचता है, ठीक है, उसको सिर्फ आगे का ही आगे का ही दिखाई देता है, आगे के बारे में ही सोचता है, ठीक है, और बहुत दूर का सोचता है यहाँ पर, ठीक है। तो ईगल वाली ऊर्जा में आपको यहाँ पर ईगल की, ईगल स्पिरिट की आपको आ, आपके हो सकते हैं, आपके जो स्पिरिट है ना वो ईगल है, ठीक है। और कभी-कभी अब वो आपको मिलते भी होंगे, बहुत आपको मिलते भी होंगे, वहां से आपको मैसेजेस भी मिलते होंगे कि आपका एक लाइफ पर्पस है, ठीक है, लोगों को हील करना और ब्लेसिंग्स। आप मुझे ऐसा लग रहा है ना बहुत ज़्यादा सबको ब्लेसिंग्स भी देते हो, प्रेम देते हो, आप सबको प्रेम देते हो, सब दूर आपका, आपका जो काम है प्रेम बांटने का काम है यहाँ पर आपका, ठीक है। इसीलिए आपकी लाइफ में भी, आपके जीवन में भी आ, इनका, इनका प्रेम आपके जीवन में यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। यस, आपके ईगल स्पिरिट है, हम्म, जो बहुत ज्यादा सिर्फ अपनी, अपने लक्ष्य की तरफ ही उनका जो ध्यान होता है ना, अपने लक्ष्य की तरफ ही होता है यहाँ पर, ठीक है। तो आपका जो लक्ष्य है एक प्रेम वाली ऊर्जा है, हीलिंग वाली ऊर्जा है जो आपको देने की यहाँ पर जरूरत है, और उससे लेकर आप, आप किसी किसी के यहाँ पर हॉर्स भी हैं भाई यहाँ पर, ठीक है, ईगल स्पिरिट और हॉर्स एनिमल स्पिरिट है आपके यहाँ पर, ठीक है। तो ये इनकी ब्लेसिंग्स, इनका प्रेम आपके जीवन में यहाँ पर आ रहा है। Okay, and bring fruit. Okay, जितना भी आपने हार्ड वर्क करा है, मेहनत करी है, जैसे अब आप खिलने वाले हो, ठीक है, और उनकी प्रेम की वजह से जैसे अब आपको, आ, आपको जैसे हर तरफ कलर, कलर से आपको पता चलेगा, जहां पर भी आप जा रहे हो, हो सकता है आपको रेड कलर ज्यादा से ज्यादा नजर आए, ठीक है, या पर्पल कलर ज्यादा से ज्यादा आपको नजर आए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ट्री, हो सकता है कि आप किसी बहुत घने ट्री के नीचे आप बैठो या फूल को, ट्री से फूलों से झड़ता हुआ देखो यहाँ पर, तो ये ये ब्लेसिंग्स है आपके लिए, ये ब्लेसिंग्स है कि आप फल फूल रहे हो यहाँ पर, आपकी बहुत ज्यादा ग्रोथ को यहाँ पर आप देख रहे हो, ठीक है। तो ये एक ऐसा चेंजेस है आपके लिए। एंड यहाँ पर one minute, thank you universe, thank you so much. इसका प्रेम, yes, goddess of the moon, yes, मैं मून की जो मैं बात कर रही थी ना, पानी, वाटर साइन, आप वाटर साइन हो, ठीक है। आपको यहाँ पर किसका प्रेम आपके जीवन में यहाँ पर आ रहा है, मून की ऊर्जा है यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि मून क्या है ना, मन को बताता है, मन की स्थिति को बताता है, ठीक है। और मन किसी का जब हम कंट्रोल में, अपना मन कंट्रोल में हो जाता है ना, तो बराबर से हम, जैसे बराबर से हम के, हम अपने ऊपर ध्यान दे पाते हैं, बैलेंस कर पाते हैं, अपने ऊपर फोकस कर पाते हैं, ठीक है। तो एक बहुत ज्यादा हीलिंग की ऊर्जा को मैं यहाँ पर देख रही हूँ, गॉडेस ऑफ द मून या मून, मून की, जैसे आप आ, मुझे ऐसा लग रहा है ना कि यूनिवर्स के साथ भी आपका काफी अच्छा कनेक्शन है, हनुमान बाबा के साथ साथ आपका, क्योंकि यहाँ पर भी सात नंबर आया है डियर और यहाँ पर भी सात नंबर आया है, तो इसमें तो कोई डाउट नहीं है कि आपकी जो सोल है, ठीक है, वो बहुत ज्यादा यूनिवर्स से, एनिमल से, हनुमान बाबा से कनेक्ट है, जो बहुत ज्यादा स्पिरिचुअल है, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक गॉडेस ऑफ द मून की भी ब्लेसिंग्स आपके ऊपर यहाँ पर आ रही है, ताकि आप अपनी अंतरात्मा की आवाज को सुनो, अपनी इंट्यूशन से ज्यादा से ज्यादा कनेक्ट हो, क्योंकि ये आपकी सोल है, ये आपकी सोल के पास अनकंडीशनल प्रेम है जो सभी को एक प्रेम के रूप में जोड़ना चाहती है, ठीक है। तो ये एक, एक ऐसी ऊर्जा है जो आपकी सोल है, ठीक है, और सोल बहुत जल्दी कुछ achieve. Fourth chakra archangel Raphael, healing, या आप एक हीलर हो डियर, हीलर हो आप यहाँ पर। और जितना भी जहाँ पर भी आपको हीलिंग की जरूरत थी, किसका प्रेम आपकी लाइफ में आ रहा है, आर्केंजल राफेल का, हनुमान बाबा का, सबका जैसे वो सब आपको जैसे एक बैलेंस कर रहे हैं, आपकी एनर्जी को इकट्ठा कर रहे हैं, कुछ आपकी लाइफ से रिलीज कर रहे हैं, आपको हील कर रहे हैं। हीलिंग अनकंडीशनल लव आपकी तरफ यहाँ पर आ रहा है। आर्केंजल राफेल, ओके, यहाँ पर आर्केंजल राफेल आपके ये जैसे हार्ट चक्रा है, हृदय, ठीक है, आपके हृदय में ये एक ऐसी ऊर्जा का, अम, ऐसी ऊर्जा आपकी एक ऐसी, अ, संचार कर रहे हैं, ठीक है, और वो संचित थी, जैसे इकट्ठा थी एक जगह काफी टाइम से, तो वो चीजें अब आपकी फैलेंगी यहाँ पर, ठीक है। आर्केंजल राफेल आपके लिए बहुत ज्यादा खास हो सकते हैं, क्योंकि आपको जब भी आपको कुछ प्रॉब्लम होती है ना डियर, तो यहाँ पर आप आर्केंजल, जैसे कहीं पर भी आपको, अ, हीलिंग की जरूरत है, कभी कोई परेशानी हो रही, दिक्कत हो रही है, किसी कंफ्यूजन में होता, आप आर्केंजल राफेल से आप हेल्प ले सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आर्केंजल राफेल, अ, का प्रेम आपके जीवन में यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। ब्लॉसिंग अबंडेंस, अबंडेंस की तो मैं बात यहाँ पर कर ही रही थी, ठीक है, कि मुझे ऐसा लग रहा है ना फाइनेंशियली आप बहुत ज्यादा डिस्टर्ब थे या चीजें वर्क नहीं कर रही थी, जो कुछ भी कर, कर रहे थे वहां पर आपके लिए जीरो आ रहा था रिजल्ट, लेकिन अब यहाँ पर आपको बरकत आपको देखने के लिए मिलेगी, ठीक है। आप जो कुछ भी करोगे उसका हंड्रेड परसेंट आपको यहाँ पर मिलेगा, ठीक है, क्योंकि अबंडेंस आ रही है आपकी लाइफ में। यहाँ पर किसका प्रेम आपके जीवन में आ रहा है, प्रेम तो यहाँ पर मैं देख ही रही हूँ कि जब, अ, सब हमसे खुश होते हैं, हैप्पी होते हैं, तो उनकी ब्लेसिंग्स हमें मिलती ही मिलती हैं, ठीक है। एंजल ऑफ बैलेंस, ये एंजल्स की ही ऊर्जा है डियर, ये एंजल्स की ही ऊर्जा है जो आपको बहुत ज्यादा प्रेम कर रही है, बहुत ज्यादा आपको बैलेंस कर रही है, ठीक है, ताकि आप अपने ऊपर ज्यादा से ज्यादा फोकस कर सको, अपनी एनर्जी को सिस्टमेटिक जहां लगाना है वहां पर आप लगा सको, ठीक है। एंड, uh, यहाँ पर इन्फेलिबिलिटी, यस, अब आपके अंदर वो स्ट्रेंथ आ रही है, पावर आ रही है कि आप अपने, अ, अपने आप को खुशी के साथ, है ना, दोनों, दोनों चीजों को आप बैलेंस कर सको, ठीक है। आप जिसे कहते हैं ना कि आपको समझ में आ रहा होगा, कि कब कहाँ किस टाइम पर आपको एनर्जी लगाने की जरूरत है। सबसे बड़ी बात क्या, आपके अंदर एक शक्ति का, एक पावर का अनुभव हो रहा है आपको, ठीक है। जो भी आपको परेशान कर रही थी चीजें अब वहां से आपकी लाइफ से निकल रही हैं। सोलमेट, यस, मुझे ऐसा लग रहा है ना आपकी लाइफ में कोई सोलमेट भी एंटर कर रहा है आपके लिए। ये सोलमेट की एनर्जी, कोई ऐसा सोलमेट आपकी लाइफ में आ रहा है आपका, जो अनकंडीशनल प्रेम करता है, जो प्यार लेकर आपके लिए आ रहा है। क्या शायद आप शायद उसको मैनिफेस्ट कर रहे हो, ठीक है, तो वो मैनिफेस्टेशन भी आपका यहाँ पर पूरा हो रहा है और उन्हीं का प्रेम आपकी लाइफ में किसी किसी के लिए यहाँ पर आ रहा है। ओके, तो ये थी डियर आपकी रीडिंग। I hope आपसे रेजोनेट हो। अगर होती है तो प्लीज प्लीज लाइक जरूर किया करो, ठीक है। Thank you so much in bye. जय श्री कृष्णा, राधे राधे, हर हर महादेव, जय श्री राम।